महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं Sadhana Pandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करने वाली हूँ Somwar ki Ashtami के बारे में, जो कि कल यानी कि 10 जुलाई को आपको यह शुभ तिथि प्राप्त हो रही है। तो 10 जुलाई को आपको क्या करना है और कौन सी विशेष पूजा करना है जिससे कभी भी आपकी हार ना हो, किसी भी स्थिति में हो आप, चाहे धन की समस्या से हार रहे हो, संतान की समस्या से हार रहे हो, विवाह की समस्या से हार रहे हो, मतलब कि एक चीज़ आपको कह दूँ ना, जो भी लाइफ में आपकी चल रहा है, जो भी दिक्कत चल रही है, उससे यदि आप परेशान हैं तो एक चीज़ नोट करके रखिए आप, कल जैसा दुर्लभ संजोग पता नहीं कभी मिलेगा या नहीं मिलेगा। लेकिन अभी तो मैं यही कहना चाहती हूँ दोस्तों कि आप इस काम को ज़रूर कर लीजिएगा। चीज़ें थोड़ी सी मुश्किल है, लेकिन कल शाम में ये काम आपको करना है। तो कब करना है वो मैं आपको आगे बताऊँगी। और कल शाम में करना है तो सामग्री पूरे दिन में आप इकट्ठा कर सकती हैं। और ऐसी बात नहीं है, आप जहाँ भी रहते हैं, जिस किसी भी सिटी में रहते हैं, गांव में रहते हैं, आपको ये चीज़ें आसानी से उपलब्ध हो जाती हैं। क्योंकि जब भी कोई चीज़ मैं बताती हूँ ना, तो एक चीज़ दिमाग में रखती हूँ कि आखिर ये चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिल पाए। तो ये चीज़ तो मैंने ध्यान में रखा, ये माला, ये चीज़, जो भी चीज़ें मैं बताती हूँ ये आपको आसानी से उपलब्ध हो जाए, इसके बारे में भी मैं ध्यान रखती हूँ। तो आप लोग ये कमेंट मत करिएगा कि दीदी ये चीज़ नहीं मिलेगी, थोड़ा सा मेहनत करिएगा, प्रयास करिएगा उसे ढूंढने का। तो चलिए दोस्तों, सावन सोमवार की बहुत बहुत शुभकामनाएं। भगवान भोलेनाथ की पूजा आराधना आप सभी खूब मन से करिएगा। सामग्री बहुत टेंशन ना लीजिए, जो भी चीज़ें हमें मिल पा रही हैं बस वो समझिए कि महादेव का वही प्रसाद है, उसको लेकर के और शिवालय जाइए और भोलेनाथ की पूजा करिए। सबसे पहली चीज़ मैं बताने जा रही हूँ कि देखिए, सोमवार तो वैसे भी सावन में पड़ने वाला सोमवार अपने आप में अद्भुत होता है। हम हर सोमवार को पूजा करते हैं, पाठ करते हैं, भोलेनाथ की आराधना करते हैं, लेकिन पूरा ये जो सावन मास होता है बहुत विशेष हो जाता है। तो इस मास में जब आ गई है आपकी अष्टमी तिथि, तो अष्टमी तिथि की का महत्व मैं बता दूं आपको। देखिए, कहा जाता है कि चौसठ योगिनी के योगिनियों के साथ भगवान भोलेनाथ, माफ़ करिएगा दोस्तों, थकान से आवाज़ थोड़ी सी लड़खड़ा रही है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि बहुत से काम आज मेरे रुक गए हैं और वीडियो भी आपको लेट मिल रही है, इसलिए बार बार कहती हूँ चैनल के साथ जुड़ना चाहते हैं, आपको अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि जैसा कि आ, मतलब आप जानते हैं वर्किंग वुमन के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है ये सब कुछ एडजस्ट करना, तो मेरे लिए भी थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, वीडियो लेट जाती है। तो साथ में जुड़ना चाहते हैं, उपाय करना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बाद में मत कहिएगा कि दीदी हम तक नहीं पहुँच पाया। तो देखिए, आपको करना यह है कि सावन Somwar ki Ashtami कल जो रहेगी वो सिर्फ छः बजकर चौवालीस मिनट शाम तक रहेगी, उसके बाद नौवीं तिथि लग जाएगी। तो उसके पहले प्रदोष काल में आप इस उपाय को कर लीजिए, लगभग पाँच से लेकर के और साढ़े छः तक, चौवालीस तक भी आप कर सकते हैं, छः चौवालीस तक आप इस उपाय को कर सकते हैं। तो अब करना यह है दोस्तों कि सबसे पहले आप सुबह जो पूजा आराधना करते हैं, जितनी करते हैं आप खूब पूजा आराधना करिए, कम करिए। देखिए, मतलब मैं ज़्यादा बोलने लगती हूँ, चलिए विषय से नहीं भटकूंगी, आगे बढ़ूंगी। तो देखिए, जितनी पूजा आराधना आपको करना है कर लीजिए। करने के बाद अब आपको क्या करना है कि आप शाम में भी भगवान भोलेनाथ के लिए जो भी चीज़ें आपको उपलब्ध हो जाए वो ले लीजिए। जल ले लीजिए और पंचामृत यदि सुबह भी चढ़ाए हैं तो शाम में भी चढ़ा लीजिए, और नहीं चढ़ा पाते हैं तो जल ले लीजिए, थोड़ा सा कलावा ले लीजिएगा। आज वस्त्र भोलेनाथ को अवश्य समर्पित करिएगा। वस्त्र में सफ़ेद यदि गमछा आता है, सफ़ेद कपड़ा आता है, वो भी समर्पित करना चाहें तो आप कर सकते हैं, और नहीं करना चाहते हैं तो कलावा सबसे बढ़िया है। हर देवी देवता को वस्त्र स्वरूप हम कलावा देते हैं। एक जनेऊ मेरे सभी आ, सुनने वाले सुन लीजिए श्रोता लोग कि आज एक जनेऊ भोलेनाथ को ज़रूर समर्पित करिएगा। दुकान पे जाइएगा, पाँच रुपये का जनेऊ मिलता है, ये आज लेकर ज़रूर समर्पित करिएगा भोलेनाथ को। आप जानते नहीं हैं कि इसका प्रभाव कितना बड़ा। यज्ञोपवीत महादेव को समर्पित करने से कहा जाता है कि जीवन के जितने बंधन होते हैं वो बंधन खुलने लगते हैं। तो सभी महिलाएं भी ये प्रश्न न करें कि हम नहीं समर्पित कर सकते हैं, ज़रूर समर्पित करिएगा, लेकिन ध्यान रखिए येलो वाला नहीं, पीला वाला नहीं, आपको समर्पित करना है सफ़ेद वाला जनेऊ, ये कर लीजिएगा। अब दूसरा काम आपको क्या करना है कि आप कहीं भी जाइए, बाहर कहीं भी जाइए, दुकान पे या फिर कहीं भी, अपराजिता आपने एक नाम सुना होगा, अपराजिता का फूल जो नीले रंग का होता है, अपराजिता के फूल नीले रंग के होते हैं। ये फूल यदि पाँच की संख्या में मिलते हैं या फिर सबसे अच्छा तो दोस्तों ये उपाय जो है वो बहुत बहुत ज़्यादा प्रभावशाली है, आप एक दिन करने में इसका रिजल्ट देख, देखिएगा। तो करना यह है कि आपको पूरा एक माला ले लेनी है इसकी, अपराजिता के फूलों की, आपको बाज़ार में कहीं भी मिल जाती है। अब मैं बताती हूँ इसका करना क्या है। आप शिव मंदिर में जाइएगा, पूरी पूजा जो भी करनी है सब कुछ आप अपनी पूजा आराधना संपूर्ण कर लीजिएगा। आज मैं सबसे बताऊंगी कि एक दीपक आप सभी ज़रूर, जितने लोग सुन रहे हो मेरी बात और मेरी उत्साह मेरा समझ सकते हो आप लोग, कि आज एक दीपक आप लोग ज़रूर मंदिर में प्रज्वलित करिएगा। एक दीपक घी का, तिल के तेल का, सरसों के तेल का नहीं, घी घी का या सर तिल के तेल का ज़रूर प्रज्वलित करिएगा। ये आपको प्रज्वलित करना बहुत ज़्यादा अनिवार्य है दोस्तों। मात्र एक रोशनी से ही कुबेर कुबेर बन गए, यानी कि एक चोर कुबेर बन गया। तो हम और आप पूरे जीवन में इतना पाप नहीं किए होंगे जितना कि इस दीपक में जलकर भस्म ना हो जाए। तो आज मुझे सुन रहे हैं तो एक दीपक आप शिव मंदिर में ज़रूर प्रज्वलित करिएगा, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। उसके बाद दीपक जला लिया आपने, सब कुछ कर लिया, एक और काम करना है, सोमवार के दिन पूजा पूर्ण करना है, पूरी तरह से महादेव को प्रसन्न करना है। कपूर का टुकड़ा ले जाइएगा, मंदिर में तो समय नहीं होता है कि आप आरती कर पाएँ, लेकिन थोड़ा सा कपूर जला के जल्दी से अब बस एक बार भी घुमा लिए आप महादेव को ना, तो पूजा की पूर्णता हो जाती है। जितने पाप जीवन में होते हैं उतने भस्म हो जाते हैं। और एक चीज़ समझ जाइए आप हम लोग तो मतलब मानव जीवन में जितने पाप करते हैं करते ही हैं, कुछ हमारे पूर्व जन्म के भी पाप होते हैं वो कि जल के भस्म हो जाते हैं। और साक्षात शिवपुराण आजकल आप लोग भी पढ़ ही रहे होंगे, लिखा हुआ है कि पूर्व जन्म के संचित पाप कर्मों को भस्म करने के लिए कर्पूर के समान वर्ण वाले महादेव की कर्पूर से आरती करने से संचित पाप कर्म भी जलकर भस्म होते हैं। तो बेहद महत्वपूर्ण है इस काम को करना। अब जो मैं आपसे बताई हूँ माला, वो माला तैयार कर लीजिए, या पांच फूल मिल जाते हैं, पांच अपराजिता के। पहले ही मैंने कहा ढूंढिएगा, ढूंढने से तो भगवान मिलते हैं। आप प्रयास करिएगा, फिर भी ना मिले तो आप आंकड़े के फूल की माला से ये प्रयोग कर लीजिएगा। लेकिन आज के फूल की बात है अपराजिता वाले। अपराजिता का ही क्यों, मैं दूसरा भी तो बता सकती हूँ, लेकिन अपराजिता के फूल, अपराजिता की पत्तियां, ये जीवन में कभी न पराजित होने का संदेश देते हैं। आपने अपराजिता स्त्रोत सुना होगा, अपराजिता देवी का नाम सुना होगा, तो अपराजिता का पुष्प जब किसी शुभ समय में महादेव को समर्पित किया जाए, वो भी एक श्रृंखला में, यानी कि माला बनाने का मतलब कि एक श्रृंखला, पूरी श्रृंखला में यदि समर्पित किया जाए तो फिर आप देखिए किसी भी तरह की समस्या है आप उसमें हारेंगे नहीं। एक माला आपके जीवन से हार को ख़त्म कर देगी। अब ये मत समझिएगा कि आपने कोई भी किसी के साथ बुरा कर रहे हैं, भला कर रहे हैं, कुछ भी बुरा भला भी करके और आप सोचेंगे कि आप हारेंगे नहीं, तो ऐसे कोर्ट कचहरी का देखिए कुछ नहीं होता है। परमात्मा ऊपर बैठे सभी देख, सब कुछ देख रहे हैं। आप लाख उपाय करिए, लेकिन सही और सच्चाई के राह पर आपको चलना बेहद आवश्यक है। तो आज सारी पूजा संपूर्ण होने के बाद माला पहनाइए और महादेव से प्रार्थना करिए कि हे बाबा, हे विश्वनाथ, विश्वनाथ का मतलब कि मैं वाराणसी से हूँ तो हमारे यहाँ काशी विश्वनाथ मुंह से निकलते ही हैं, लेकिन आप भी बोल सकते हैं, हे बाबा विश्वनाथ जी, मुझे जीवन में हार मत देने दी, हार मत दीजिएगा और मैं जिस पथ पे चलूँ वहाँ मुझे विजय मिले। मैं इस कामना के लिए इस माला को समर्पित कर रहा हूँ। आपकी कोई भी कामना हो वो बोलिए और बाबा से प्रे करिए। और लेकिन ध्यान रखिएगा समय का, 6:44 से पहले कर लीजिएगा, अष्टमी तिथि समाप्त होकर और 6:45 पे नवमी लग जा रही है, तो नवमी से पहले ये काम आपको कर लेना है। तो ये चीज़ आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा दोस्तों। और आज ये माला आप ज़रूर समर्पित करिएगा। अब वो लोग परेशान हो रहे होंगे जिनको अपराजिता का पुष्प नहीं मिल पाएगा, माला नहीं मिल पाएगी, तो आप लोग आंकड़े के फूलों की माला बनाकर इस उपाय को करिएगा। लेकिन बार बार बताती हूँ, विशेष प्रभाव तो अपराजिता के पुष्पों से ही मिलेगा। दोस्तों कहा गया है कि करोड़ों पुष्प समर्पित करने का फल एक अपराजिता के पुष्प समर्पित करने से व्यक्ति के जीवन से हार चली जाती है। तो ये काम आपको कर लेना है दोस्तों। और ध्यान रखिएगा, मैंने वीडियो डाल रखी है कि पारण कब करना है सोमवार का, तो वो वीडियो भी आप चैनल पे जाके चेक कर लीजिएगा। और इंस्टाग्राम फेसबुक में मुझे फॉलो करना चाहें तो कर सकते हैं। और जो कुंडली दिखाना चाहते हैं, जो ग्रहों की पोजीशन जानना चाहते हैं, वो इन नंबर पे मुझसे संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए ये वीडियो यहीं तक थी, मिलती हूँ आपको अगली वीडियो में। भगवान भोलेनाथ की कृपा आप सभी पे बरसती रहे। हर हर महादेव।